Welcome बच्चों, नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं नितिन श्रीवास्तव आप सभी का स्वागत करता हूं आपके चैनल UNIQUE ONLINE GURU पर, और आशा करता हूं बच्चों आप सब अच्छे से होंगे। आज आपके लिए एक बहुत ही शानदार टॉपिक देखिए आपके सामने मैंने बना दिया है, इंट्रोडक्शन ऑफ html, कि html का एक परिचय क्या होता है भैया ये। तो आप जानते हैं कि html का मतलब क्या होता है बच्चों, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। बच्चों html कैसी लैंग्वेज है? हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज है, और ये एक ऐसी भाषा है जिसकी मदद से हम लोग क्या करते हैं, मेनली बेसिकली हम लोग क्रिएट करते हैं। क्या क्रिएट करते हैं? वेब पेजेस को। html वो भाषा है जो हम लोग को अलाउ करती है, किस चीज के लिए अलाउ करती है कि यूजिंग tags. html में कमांड को बच्चों हम लोग टैग कहते हैं। यूजिंग tags हम लोग यूजिंग tags हम लोग अपने वेब पेज को डिजाइन कर सकते हैं, निर्माण कर सकते हैं। याद रखिएगा, हम लोग अपने वेब पेज को टैग की मदद से डिजाइन करते हैं, और इन tags को इंटरप्रेट कौन करता है? इन tags को इंटरप्रेट माने ट्रांसलेट करने का काम करता है तुम्हारा ब्राउजर, और ब्राउजर हमें इन tags का डिस्प्ले न करके उनका आउटपुट, इन tags का हमको क्या देता है बच्चों, रिजल्ट या आउटपुट वेब पेज के फॉर्म में शो करता है या प्रदर्शित करने का काम करता है। तो इतनी बात तो आपकी समझ में आ गई होगी कि html कैसी लैंग्वेज है। एक ऐसी भाषा, एक ऐसी programming लैंग्वेज है जिसकी मदद से आप बहुत ही कम मेहनत में एक अट्रैक्टिव, एक बेहतरीन वेब पेज को बच्चों बना सकते हैं, डिजाइन कर सकते हैं, उपयोग कर सकते हैं या प्रयोग कर सकते हैं। और html में जो कुछ भी वर्क होता है वो with the help of tags होता है। अब प्रश्न उठता है कि इस लैंग्वेज को बच्चों किसने बनाया था, किसने html को डेवलप किया था? तो याद रखिएगा, इसको बच्चों डेवलप किया था एक सज्जन थे, किसने? html was developed by एक सज्जन जिनका नाम टिम बर्नर्स ली। याद रखिए इस नाम को, ये बहुत ही बहुत ही महान व्यक्ति जिन्होंने एक नहीं मल्टीपल टेक्नोलॉजीज का बच्चों निर्माण किया, जिसमें से सबसे शानदार technology जिसको आप H T M L के नाम से जानते हो, कब किया था? उन्नीस सौ इक्यानवे में किया था बच्चों। नाइनटीन नाइंटी वन में इन्होंने H T M L का निर्माण किया था, है ना। और H T M L आज आप देखते हैं कि दुनिया में सबसे ज्यादा पॉपुलर लैंग्वेज है for web designing, for creating web pages. तो H T M L को डेवलप करने वाले सज्जन थे मिस्टर टिम बर्नर्स ली, जिन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे में स्विट्जरलैंड में जिनेवा में बच्चों इस लैंग्वेज का आविष्कार किया था। आपको बता दूं आपकी संक्षिप्त जानकारी के लिए कि ये वही सज्जन हैं जिन्होंने उन्नीस सौ नवासी में, दो साल पहले, before the development of H T M L, इन्होंने ही बच्चों वर्ल्ड वाइड वेब का भी आविष्कार किया था। आप जानते हैं कि वर्ल्ड वाइड वेब क्या है। वर्ल्ड वाइड वेब वो कलेक्शन है वेब पेजेस का जिसमें सूचनाएं एक दूसरे से, वेब पेजेस एक दूसरे से कनेक्टेड है, लिंक है या जुड़े हुए हैं। तो आशा करते हैं आपको बच्चों मेरी बात समझ में आ रही होगी। अब H T M L में जो शब्द है उनका मायने समझ लिया जाए। H T M L में H का मतलब आप जानते हो हाइपर टेक्स्ट। हाइपर टेक्स्ट को कुछ लोग कहते हैं टेक्स्ट विद इन टेक्स्ट, या कुछ लोग और दूसरे शब्दों में डिफाइन करते हैं हाइपर टेक्स्ट को टेक्स्ट that contains links. वो टेक्स्ट जो बच्चों क्या कंटेन करते हैं, लिंक्स को कंटेन करते हैं। तो हाइपर टेक्स्ट वो technology है जिसकी मदद से आप वेब पेज में लिंक्स को बच्चों मैनेज कर पाते थे, हाइपर टेक्स्ट technology. और ये हाइपर टेक्स्ट को क्रिएट करने के लिए, हाइपर टेक्स्ट का निर्माण करने के लिए आपके H T M L में tags उपलब्ध हैं। आगे आप जानेंगे कभी कि एक टैग होता है एंकर टैग, जिसकी मदद से हाइपर टेक्स्ट हाइपरलिंक technology का आविष्कार हुआ। और बच्चों ये technology वर्क करती है जिस प्रोटोकॉल की मदद से, उसको दुनिया H T T P कहती है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। क्या कहती है? H T T P, hyper text transfer. तो भैया H T M L में H का मतलब हो गया हाइपर टेक्स्ट, H T का मतलब, M का मतलब क्या है? मार्कअप।
मार्कअप का मतलब होता है बच्चों कि टेल्स the browser, browser को बताना कि आप चाहते क्या हैं और आप ब्राउजर को कैसे बताते हैं। तो इसके लिए html में बच्चों tags उपलब्ध हैं। क्या उपलब्ध हैं आपके लिए html में बच्चों? tags दिए गए हैं। ये tags, इनको आप बच्चों html commands भी कह सकते हैं। और बच्चों ये जो tags हैं, they are not case sensitive. ये किसी भी हालत में बच्चों केस सेंसिटिव नहीं होते। मतलब क्या है कि आप इन tags का यूज कैपिटल और स्मॉल दोनों तरीकों से कर सकते हैं और आप मार्कअप का प्रोसेस परफॉर्म कर सकते हैं। और लैंग्वेज का मतलब होता है बच्चों लैंग्वेज। तो आशा करते हैं बच्चों कि आप html क्या है ये समझ गए होंगे। अब हम लोगों को वेब पेज को अगर डिजाइन करना होता है, वेब पेज डिजाइनिंग के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, तो कोई भी टेक्स्ट एडिटर, कोई भी टेक्स्ट एडिटर जो एस्काई टेक्स्ट को समझता हो, जैसे कि कौन कौन से popular text editor, Notepad, Notepad plus plus, Sublime Text, Brackets and many more text editors, जिनकी मदद से हम लोग बच्चों web designing कर सकते हैं, html के वेब पेज डिजाइन कर सकते हैं, उपयोग कर सकते हैं और प्रयोग कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, आपका html जो लैंग्वेज है बच्चों, H T M L language has many versions. तुम्हारे html language के बच्चों बहुत सारे, आप जानते हैं वर्जन्स का मतलब होता है संस्करण उपलब्ध हैं। स्टार्टिंग जो हुई थी, सबसे पहला html का आविष्कार हुआ था <coughs> कब हुआ था भाई? <clears throat> उन्नीस सौ इक्यानवे, जैसा कि हमने प्रीवियसली आपको बच्चों बताया। <clears throat> इसके बाद इसको आप H T M L one point zero भी कह सकते हो, फिर नंबर आया H T M L two point zero, ये बना था तुम्हारा नाइनटीन नाइंटी फाइव में बना था। कब बना था? उन्नीस सौ पंचानवे में। नंबर आया आपके H T M L, आपका बच्चों इसके बाद नंबर आया था H T M L three point two का। ये कब बना था? उन्नीस सौ सत्तानवे में। H T M L four point zero point one nineteen ninety nine. देख लीजिए बच्चों कितने वर्जन, अभी समाप्त नहीं हुई कहानी, अभी समाप्त नहीं हुआ है। और बच्चों इसके बाद आपका नंबर आया X H T M L का, वो आपका आया दो हज़ार में। और जो सबसे लेटेस्ट वर्जन है इस समय वो वर्जन है आपका H T M L five. आज के दौर में इसके बाद कोई H T M L का वर्जन अभी नहीं आया है। वो आपका कब आया? दो हज़ार बच्चों चौदह, जो लेटेस्ट वर्जन आपका चल रहा है आपके। तो देख लीजिए इतने सारे वर्जन्स आ चुके हैं। और मैं आपको बता दूं हर वर्जन में अपने से पिछले वर्जन से updated, upgraded technology, tags, commands exist करते थे। हर लैंग्वेज में कुछ ना कुछ नया, हर वर्जन में कुछ ना कुछ नया technology ऐड होता चला गया, बढ़ता बच्चों चला गया। तो ये एक संक्षिप्त सा आपके लिए बच्चों हमने परिचय रखा है H T M L का, और आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। एक चीज और मैं बताना चाहूंगा कि जो ये tags होते हैं तुम्हारे H T M L में, ये दो प्रकार के होते हैं बच्चों। एक जिन्हें हम लोग कंटेनर टैग कहते हैं, टैग को कुछ लोग एलिमेंट भी कहते हैं, और दूसरा जिसको हम लोग एम्प्टी टैग कहते हैं। एक कंटेनर और दूसरा एम्प्टी। कंटेनर के साथ बच्चों खासियत क्या है कि ये ओपन भी होते हैं और ये आपका क्लोज भी होते हैं। ओपन अपने नाम से, क्लोज भी अपने नाम से, बस फॉरवर्ड स्लैश के साथ। और यहां पर no need to close. इनको क्लोज करने की बच्चों कोई आवश्यकता नहीं होती। कंटेनर टैग कुछ इंफॉर्मेशन अपने अंदर कंटेन करते हैं, कंटेनर टैग अपने अंदर कुछ सूचनाओं को रखते हैं, कुछ इंफॉर्मेशंस को होल्ड करते हैं, जबकि तुम्हारे एम्प्टी टैग किसी तरह की कोई सूचना को कंटेन नहीं करते, ना इनको क्लोज करने की आवश्यकता होती है। तो ये आगे आने वाले वीडियोस में आपको बना के दिखाऊंगा कि किस टैग को कंटेनर कहते हैं, किस टैग को एम्प्टी कहते हैं। तो आशा करते हैं कि आज का वीडियो आपको निश्चित तौर पे बच्चों समझ में आया होगा और ये जानकारी आपको पसंद आए, ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिए। Thank you very much बच्चों, नमस्कार, जय हिंद, गुड नाइट।